आज मैं अपने इस वीडियो में आपको बताने वाली हूं के लाइफ में बैलेंस कैसे रखें और लाइफ में बैलेंस रखना चीजों को लेकर कितना जाधा जुरूरी है और कितना हमारे लिए बैनेफिशिल है और उसके साथ-साथ मुश्किल भी है तो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी कियों दोस्तो लाइफ में बैलेंस रखना बहुत ज़ादा ज़रूरी है हर एक चीज में वो चाहिए आपका कोई गोल हो जिसे आप अचीव करना चाहते हो वो कोई आपका रिष्टा हो जिसके साथ आप हो या फिर आप केरियर ओरियंटेड हो अपने बिजनिस को लेकर पैशनेटेड हो आपका बिजनिस हो हर एक चीज में बैलंस रखना ज़रूरी है चाहिए वो हमारी बैलनस डाइट ही यह तो नहीं उसमें भी बैलंस होना बहुत जादा ज़रूरी है क्य curiosity हमारी बोडी को हर एक चीज की जरूरत होती है वो चाहें प्रोटीन सो वाइटमीन सो मिन्राल सो फाटी इसीडों और हम अपनी बोडी को हर एक चीज देना हमारे लिए जुरूरी होता है हम ऐसा नहीं है अपनी बोडी नहीं होगी तो उससे हमें फायदा तो होगा लेकिन उसके साथ-साथ नुकसान भी होगा एक बहुत खुबसूरत अमारत जो देखने में खुबसूरत लगती awake हो और वो balance way में बनी होई तो वो उतनी ही जाधा मजबूत होगी और अगर उसमें बैलेंस नहीं होगा तो उसके गिरने का डर उतना ही जादा रहेगा बैलेंस चीजों को लेकर जितना दिखने में खुबसूरत लगता है एक्चुल में वो उतना ही जादा मुश्किल होता है और अगर हम एक बार अपने लाइफ में चीजों को लेकर बैलेंस होने लग गए तो उससे हमें बहुत कुछ अच्छा मिलता है और हमेशा याद रखना जो जितने भी मुश्किल रास्तों पे हम चल रहे होते हैं तो उसकी मनजिले हमेशा ही खुशूरत होती हैं कोई भी चीज बहुत असानी से हमें नहीं मिलती आपने देखा होगा कि तराजू का जो पल्ला होता है अगर वो दोनों साइट बराबर है एक एक्क्वालिटी पे है तो उससे दोनों को ही फायदा मिलेगा और अगर उसका जुकाव एक तरफ कम या जादा है उससे एक को फायदा तो होगा लेकिन दूसरे को डाफिनिटली नुकसान होगा ही होगा तो आप लाइफ में कुछ भी करें उनमें बैलेंस रखना सीखें क्योंकि हर एक चीज़ जरूरी होती है लेकिन वो हर वक्त पे जरूरी हो यह जरूरी नहीं हो सकता वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज इसको लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और comment section में अपना perception जरूर शियर करें थांक्स फर वाचिंग, थांक्यू सो मच